Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं भारत के पूर्व नेवी अफसरों को कतर में मिली मृत्युदंड के बारे में। भारत के आठ पूर्व नेवी अफसरों को कतर में मौत की सजा सुनाई गई है। जिस तरह से अधिकारियों को ये मृत्युदंड सुनाया गया है, वो पहले ही कई सवाल खड़े करता है। अब इसे हम एक उदाहरण से समझते हैं। नेपाल के महोत्तरी जिले में ओरोही नाम का एक गांव है, वहां शमाम और गीता का परिवार रहता है। पैसे की तंगी की वजह से घर का खर्च चलाना भी मुश्किल था। उन्होंने डेढ़ लाख रुपए कर्ज लिया और अपने इकलौते बेटे अनिल चौधरी के लिए कतर का वीज़ा बनवाया। 2015 में अनिल एक कार धुलाई की फर्म में मजदूरी करने कतर पहुंच गए। दो साल बाद 2017 में पता चला कि अनिल पर किसी कतर नागरिक की हत्या का आरोप है, उसे मौत की सजा सुनाई गई है। 2020 में अचानक नेपाल की एम्बेसी को बताया जाता है कि अगले दिन अनिल चौधरी को मौत की सजा पर अमल किया जाएगा। एम्बेसी के पास इतनी जल्दी किसी कानूनी मदद के लिए पर्याप्त वक्त नहीं था। अगले दिन कतर के शूटिंग स्क्वाड ने अनिल को गोली मार दी। अब हम देखते हैं कि भारतीय मामला ये क्या है। 30 अगस्त 2020 की बात है। कतर में भारतीय नौसेना के आठ रिटायर्ड ऑफिसर्स अपने घरों में सो रहे थे। इसी दौरान कतर के इंटेलिजेंस ऑफिसर वहां पहुंचते हैं और उन्हें बिना आरोप बताए गिरफ्तार कर लेते हैं। इन्हें अलग-अलग जगहों पर कैद रखा जाता है। ये सभी अफसर कतर की नौसेना को ट्रेनिंग देने वाली एक निजी company Dahra global technologies and consultancy में काम करते थे। Dahra global technologies and consultancy defence services provide करती है। ओमान एयरफोर्स के retired squadron leader Khamis Al Ajmi इसके प्रमुख हैं। उन्हें भी आठ भारतीय नागरिकों के साथ गिरफ्तार किया गया था, लेकिन नवंबर में उन्हें छोड़ दिया गया। गिरफ्तारी से करीब 14 महीने बाद यानी 26 अक्टूबर 2023 को इन सभी पूर्व नेवी अफसरों को मौत की सजा सुनाए जाने की खबर आई है। यहाँ पर यह सवाल उठता है कि क्या इजराइल की जासूसी करने के लिए ये सजा सुनाई गई है? कतर की ओर से केवल मौत की सजा की बात कंफर्म की गई है, उनके आरोपों पर आधिकारिक रूप से कुछ भी नहीं बताया गया है। अलग-अलग मीडिया रिपोर्ट्स में कुछ बातें जरूर चल रही हैं। फाइनेंशियल टाइम्स के अनुसार आठ भारतीयों पर इजराइल के लिए जासूसी करने का आरोप है। अल जजीरा की एक रिपोर्ट के अनुसार आठों पर कतर के सबमरीन प्रोजेक्ट से जुड़ी इंफॉर्मेशन इजराइल को देने का आरोप है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार कतर इटली से एक सबमरीन खरीद रहा है। ये बेहद छोटी है।
रडार की पकड़ में नहीं आती। कतर के नौसैनिक बेड़े में शामिल किए जाने से पहले इस पर कतर सरकार ने कई इंडियन नेवी ऑफिसर्स की सलाह और मदद ली है। ये सभी आठों नौसैनिक कतर की नौसेना को ट्रेनिंग देते थे और इन्हें भी उसकी जानकारी थी। जानकारों के अनुसार कतर और पाकिस्तान के संबंध अच्छे हैं। पाकिस्तान ये सबमरीन कतर से ले सकता है। ऐसे में भारत भी इस सबमरीन के बारे में जानना चाहता था। इसका दूसरा पक्ष ये भी है कि भारत इजराइल से सैन्य हथियार खरीदता है। कतर की खुफिया एजेंसी कतर स्टेट सिक्योरिटी ने कहा है कि उसने पूर्व इंडियन नेवी ऑफिसर्स के उस सिस्टम को पकड़ लिया है जिससे वो लोग जासूसी कर रहे थे। अब देखना यह है कि भारत सरकार और पूर्व नेवी अफसरों के पास आगे क्या रास्ते बचते हैं। पहला रास्ता है कतर की आंतरिक कानून व्यवस्था की ऊपरी अदालत में अपील करना। ये फैसला दोहा स्थित court of first instance of Qatar ने सुनाया है। दोहा डायरेक्टरी वेबसाइट के अनुसार यह कोर्ट सिविल और क्रिमिनल केस सुनता है। सीधे शब्दों में कहें तो ये वहां का ट्रायल कोर्ट है। इस कोर्ट के फैसले के खिलाफ ऊपरी कोर्ट में अपील की जा सकती है। नेवी के पूर्व अफसर इस फैसले के खिलाफ कोर्ट ऑफ अपील में अपील कर सकते हैं। दूसरा रास्ता है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में अपील करना। Bharat international court of justice में अपील कर सकता है। वहां मामले की सुनवाई होगी। यूनाइटेड नेशन चार्टर के आर्टिकल 94 के अनुसार यूनाइटेड नेशन का मेंबर देश जो उस मामले में पार्टी होगा वह आईसीजे के फैसले को मानेगा। ये आखिरी फैसला होगा और इसके खिलाफ कोई अपील नहीं की जा सकती है। इतना ज़रूर हो सकता है कि किसी फैसले के किसी शब्द के अर्थ को लेकर आशंका हो या संशय हो तो उसे जानने के लिए दोबारा अपील की जा सकती है। देश और उसके कोर्ट को आईसीजे का फैसला मानना ही होगा, वे इससे इनकार नहीं कर सकते हैं। जासूसी मामले में पाकिस्तान ने भारतीय नागरिक कुलभूषण जाधव को मौत की सजा सुनवाई थी। भारत ने इस फैसले के खिलाफ आईसीजे में अपील की थी। 17 जुलाई 2019 को नीदरलैंड के द हैग स्थित इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने मौत की सजा पर रोक लगाते हुए पाकिस्तान को सजा पर पुनर्विचार करने के लिए कहा था। इतना ही नहीं, ये भी कहा था कि वो तब तक कुलभूषण जाधव को फांसी नहीं दे सकता जब तक आईसीजे में मामले की सुनवाई हो रही है। पाकिस्तान ने फैसले को माना और आज भी कुलभूषण जाधव पाकिस्तान की जेल में बंद है, उन्हें फांसी नहीं हुई है। तो यहाँ पर सवाल ये है कि क्या हमारे पूर्व नेवी ऑफिसर्स की वापसी संभव है?
पहला, कतर की ऊपरी अदालतों में हमारे पूर्व अफसर या उनके वकील साबित कर दें कि वो बेगुनाह है तो वापसी संभव है, जिसकी संभावना बेहद कम है। दूसरा, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में अगर हम जाते हैं और ये केस जीत जाते हैं तो ये संभव है। इसका दूसरा उदाहरण इटली मरीन्स वाला केस है, जिसमें दो भारतीय नागरिकों की हत्या के बाद भी उन्हें हमें रिहा करना पड़ा था। इटली वाले केस की अगर बात करें तो इटली के नौसैनिकों ने 2012 में केरल तट के पास दो भारतीय मछुआरों की हत्या कर दी थी। इस केस को इटली के जहाज एनरिका लेक्सी के नाम से जाना जाता है। भारतीय पुलिस ने इटली के दो नौसैनिकों को गिरफ्तार कर उन पर केस दर्ज किया था। इटली ने इसके खिलाफ International Tribunal for Law of the Sea में अपील की थी। वहां इटली ने ये बताया था कि उसके नौसैनिकों को गलतफहमी हो गई थी कि वे मछुआरे समुद्री लुटेरे हैं और उन्होंने गोली चला दी है। मामले का फैसला आया था कि ये नौसैनिक अपने देश की रक्षा कर रहे थे, ऐसे में इन पर भारतीय कानून के तहत केस नहीं चलाया जा सकता। इस तरह से वे नौसैनिक इस मामले से बरी हो गए थे। अब हम बात करेंगे भारत और कतर के रिश्तों के बारे में कि क्या ये रिश्ते ठीक है। नवंबर 2008 में भारतीय प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की यात्रा के बाद से दोनों देशों के बीच रिश्ते मजबूत हुए। मार्च 2015 में कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल थानी ने भारत की यात्रा की थी, जबकि 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोहा गए थे। भारत के विदेश मंत्री जयशंकर अब तक तीन बार कतर जा चुके हैं। इससे पहले सुषमा स्वराज 2018 में कतर जाने वाली पहली भारतीय विदेश मंत्री थी। 2022 जून में दोनों देशों के बीच रिश्तों में पहली बड़ी चुनौती देखने को मिली थी। इस दौरान एक टीवी शो में बीजेपी की प्रवक्ता नुपुर शर्मा ने पैगंबर मोहम्मद को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। कतर ऐसा पहला देश था जिसने सबसे पहले इस टिप्पणी को लेकर आपत्ति जताई थी। भारतीय राजदूत को भी कतर सरकार ने सम्मन किया था। उस समय तत्कालीन उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू की यात्रा विवादों में घिर गई थी। अमीर द्वारा आयोजित किया जाने वाला दोपहर का भोजन रद्द कर दिया गया था, जिसमें कतर के पक्ष ने रद्द करने के लिए चिकित्सा कारणों का हवाला दिया था। पिछले साल अक्टूबर के अंत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कतर के अमीर से बात कर उनकी दिवाली की बधाई स्वीकार की और फीफा वर्ल्ड कप के लिए शुभकामनाएं भी दी थी। नवंबर में फीफा के उद्घाटन के लिए उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की कतर यात्रा ने यह उम्मीद जगाई थी कि वह जेल में बंद आठ भारतीयों का मुद्दा उठाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब हम बात करेंगे कतर के इतिहास के बारे में।
बारह हजार वर्ग किलोमीटर में फैला कतर 100 साल पहले तक बसावट के काबिल नहीं माना जाता था। यहाँ रहने वाले लोगों में बड़ी संख्या में मछुआरों और मोती चुनने वाले ही थे। ये खाना बदोश लोग घूम घूम कर रहते थे। उन्नीस सौ उनचालीस में कतर में तेल का पहला भंडार खोजा गया। इसे कतर का ब्लैक गोल्ड कहा जाता है और यहीं से यहाँ की अर्थव्यवस्था में सुधार आया। 1950 में यहाँ की आबादी महज पच्चीस हजार थी। 1970 में बढ़कर एक लाख हो गई। 1971 में दुनिया का सबसे बड़ा ऑयल रिजर्व कतर में मिला। आज कतर में करीब उनतीस लाख लोग रहते हैं, जिनमें सिर्फ तीन लाख कतरी हैं, बाकी प्रवासी हैं। इनमें करीब आठ लाख भारतीय हैं। ये भारत में आने वाले कुल विदेशी पैसे का 6.5 प्रतिशत भेजते हैं। प्रति व्यक्ति जीडीपी के हिसाब से अमेरिका, सऊदी अरब से भी ऊपर कतर का दुनिया में पांचवा स्थान है। इसके साथ ही आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.